हेलो एवरीवन, आज डेट है एट्थ ऑफ अप्रैल 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है। आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PCS and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि उमनगोट रिवर को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था चित्तौरा झील को लेकर के, तो चित्तौरा झील को अगर हम मैप में व्यू करें, हमारे इंडिया का जो यूपी स्टेट है वहाँ का बहराइच डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पर लोकेटेड है चित्तौरा झील। ऐसा बोलते हैं कि ये चित्तौरा झील है, इसके एक रिवर फ्लो होती है जिसका नाम है टेरी नाडी रिवर, और उसके बैंक पर एक मुनि थे जो महाराज, महाराज जनक के गुरु थे, जिनका नेम था अष्टवर्क मुनि। उन्होंने यहाँ पर आश्रम बना करके वो यहाँ पर रहते थे, इसीलिए इस चित्तौरा झील को अष्टवर्क झील के नाम से भी जानते हैं। हिंदू पिलग्रिमेज साइट के रूप में ये फेमस है चित्तौरा झील। अभी प्रेजेंट टाइम में न्यूज़ में इसलिए है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कुछ टाइम पहले ये अनाउंस किया था कि यहाँ पर महाराजा सुहेलदेव मेमोरियल जो है उसका मेमोरियल फाउंडेशनल स्टोन जो है वो यहाँ पर रखा जाएगा। इसके अलावा जो चित्तौरा लेक है उसके डेवलपमेंट के लिए भी वर्क किया जाएगा, जिसकी वजह से ये जो चित्तौरा झील है वो न्यूज़ में बनी हुई थी। ये इतनी ज़्यादा फेमस है कि हर साल एवरी ईयर बसंत पंचमी को यहाँ पर एक मे-, मेला जो है, फेयर जो है वो भी ऑर्गेनाइज किया जाता है। अगर हम हिस्ट्री से रिलेटेड इसके फैक्ट्स को रिलेट करें तो ऐसा बोलते हैं कि जून 1033 में यहाँ पर एक फाइट हुई थी राजा सुखदेव और गाजी सैयद सलार मसूद के बीच में, जिसकी वजह से भी ये एरिया जो है वो काफ़ी ज़्यादा फेमस है। The Hindu के फ्रंट पेज पर important news, Jammu and Kashmir के फॉर्मर चीफ मिनिस्टर और नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी के लीडर ओमार अब्दुल्ला से ईडी ने क्वेश्चन किए हैं। अभी जम्मू एंड कश्मीर के बैंक को लेकर के कुछ केस सामने आया और उसको लेकर के यहाँ पर उनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस उनसे किए गए हैं। हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है ईडी जो टर्म है, इससे रिलेटेड बेसिक फैक्ट्स को हम देख लेते हैं। ईडी डायरेक्टरेट ऑफ इन्फोर्समेंट एक लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी है। इसके अलावा इकोनॉमिक इंटेलिजेंस एजेंसी भी है जो वर्क करती है कि इकोनॉमी से रिलेटेड जो भी इकोनॉमिक क्राइम, क्राइम अगर इंडिया में होते हैं तो उनके रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट प्रोसीजर होता है उन सभी को कंप्लीट करने में, उनसे रिलेटेड जो भी हमारे इकोनॉमिक लॉज हैं उनको इन्फोर्स करने के लिए ये ईडी जो पोस्ट है वो रिस्पॉन्सिबल है।
प्रेजेंट टाइम में डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंडर आता है और department of revenue ministry of finance के अंडर आता है। जब भी हम किसी आर्टिकल को डिस्कस करते हैं तो हम कोशिश करते हैं कि वो कौन सी मिनिस्ट्री से अटैच्ड है, वो ऑर्गेनाइजेशन, वो पोस्ट कौन सी मिनिस्ट्री से अटैच्ड है, क्योंकि इसको लेकर के बहुत बार क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं। जैसे यूपीएससी प्रीलिम्स में क्या होता है, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को लेकर के क्वेश्चन पूछा, किसी भी पोस्ट को लेकर के क्वेश्चन पूछा, फिर उसमें एक स्टेटमेंट ये दिया, दे दिया जाता है कि ये जो, जैसे कि अगर हम बात करें कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, सभी को पता है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर आता है, उसमें आपको एक तरीके से मिसगाइडेंस करने के लिए वहाँ पर दूसरी मिनिस्ट्री का नाम दे दिया जाएगा। तो इस तरीके से आपको क्लियरली पता होना चाहिए कि कौन किस मिनिस्ट्री से अटैच्ड है। ओके, अब यहाँ पर इसका स्टार्टिंग कैसे हुई ईडी पोस्ट की, तो 1956 में फर्स्ट मई को जो डायरेक्टरेट है इसका ओरिजिन होता है इन्फोर्समेंट यूनिट के नाम से, और डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के अंडर ये शुरुआत टाइम में आता था। और लेकिन बाद में एक साल बाद में ही 1957 में ये जो यूनिट है इसका रीनेम कर दिया गया और इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट इसका नाम रख दिया गया। ओके, तो ये कुछ बेसिक फैक्ट्स हैं इससे रिलेटेड जो आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, यहाँ पर जो आर्टिकल है वो रशिया को सस्पेंड किया गया है। कल हमने डिस्कस किया था कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में एक रेजोल्यूशन पास करवाने की कोशिश की जा रही है, जिसमें यूएस है, यूरोपियन कंट्रीज हैं, यूक्रेन ने इसमें साथ दिया है और भी अदर कंट्रीज हैं। वो चाह रहे हैं कि रशिया को United Nation Human Rights Council से एक तरीके से उनको सस्पेंड किया जाए। इसको लेकर के एक रेजोल्यूशन पास करवाने की कोशिश की गई। तो यहाँ पर यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में जब ये रेजोल्यूशन पास करवाया गया तो इसमें 93 लोगों ने जो वोट दिए, यहाँ पर 93 टू 24 विद 58 एब्सटेंस। ओके, यहाँ पर कुछ लोगों ने सपोर्ट किया, कुछ लोगों ने विरोध किया और कुछ लोगों ने एब्सटेन वाली पॉलिसी को अपनाया, जिसमें इंडिया भी शामिल है। अब यहाँ पर ये बोला जाता है कि किसी भी रेजोल्यूशन को पास करने के लिए आपको two third majority present and voting चाहिए, लेकिन जो लोग एब्सटेन करते हैं उनको प्रेजेंट एंड वोटिंग में काउंट नहीं किया जाता है। तो यूएस, ईयू, यूक्रेन, ये जो कंट्रीज़ हैं वो इसके अलावा जो लैटिन अमेरिका के जो कंट्रीज़ हैं उन्होंने भी इस रेजोल्यूशन को सपोर्ट करने की कोशिश की है। United Nation Human Rights Council की अगर हम बात करें तो 2006 में इस ऑर्गेनाइजेशन को एस्टेब्लिश किया गया था। आपका क्वेश्चन ये है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है यूएनएचआरसी, यूएनएचआरसी का, वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ओके, अब यहाँ पर ये सस्पेंशन लाने की इसलिए कोशिश की गई है, बेसिक प्रोविजन आपको पता है कि रशिया और यूक्रेन के बीच में कन्फ्लिक्ट चल रहा है। वहाँ पर रशिया ने बहुत ज़्यादा अटैक किए, वहाँ के जो भी पॉपुलेशन है उनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान देखने को मिला है, काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर एक तरीके से लोगों की जो मर्डर है वो काफ़ी ज़्यादा संख्या जो है इंक्रीज़ हो रही है, जिसको लेकर के कोशिश की जा रही है। जैसे वहाँ पर एक बूचा रीजन है, वहाँ पर इस तरीके के इशू देखने को मिले। हालांकि इंडिया ने भी अपना स्टेटमेंट दिया है कि देखो उसकी इंडिपेंडेंट जांच होनी चाहिए। लेकिन जब उनके सस्पेंशन की बात की गई तो इंडिया ने यहाँ पर यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में अपनी वो ही एब्सटेन पॉलिसी को फॉलो किया है। इससे रिलेटेड आज एडिटोरियल पेज पर भी आर्टिकल है कि इंडिया की जो पॉलिसी है एब्सटेन पॉलिसी, उसको इंडिया क्यों फॉलो कर रहा है, उसको आज हम डिस्कस करेंगे उस आर्टिकल को। ओके, अब यहाँ पर इंडिया ने अपनी तरफ से स्टेटमेंट दिया है कि देखो इंडिया हमेशा पीस को सपोर्ट करता है। इंडिया का जो भी यहाँ पर स्टैंड रहा है वो अगर हम मेजोरिटी में देखें या अगर हम मेन उसके ऊपर कंसंट्रेट करें तो इंडिया जो है वो पीस के साथ में ही है। इंडिया किसी का स्टैंड का साथ ना देते हुए, किसी भी पक्ष का साथ ना देते हुए इंडिया जो है वो मीडिएशन पॉलिसी की तरफ फॉलो कर रहा है अपने आप को, और मीडिएशन जो पॉलिसी है जिसमें दोनों के बीच में बैलेंस बनाते हुए इंडिया अपने आप को रख रहा है। ओके, तो ये United Nation Human Rights Council से रिलेटेड कुछ बेसिक फैक्ट्स हमने डिस्कस किए हैं। इसके अलावा अगर हम देखें तो इससे पहले भी United Nation Human Rights Council से 2011 में लीबिया को इसी तरीके से सस्पेंड किया गया था। तो मतलब रशिया जो है वो सेकंड नंबर का ऐसा देश है जिसको यहाँ से सस्पेंड किया गया है। अगर हम यूएस की बात करें, जब मिस्टर ट्रंप वहाँ के प्रेसिडेंट थे यूएस के, तो उस टाइम उन्होंने अपने आप को इससे दूर कर लिया था United Nation Human Rights Council से। लेकिन जो बाइडेन जब वहाँ के नए प्रेसिडेंट बने, उन्होंने दोबारा से बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन से अपने आप को दोबारा से टाई अप किया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पाकिस्तान में जो इशू अभी रेगुलर चल रहा है उसको लेकर के रेगुलर हम डिस्कस भी कर रहे हैं, न्यूज़ भी बनी हुई है कि वहाँ के जो डेप्यूटी स्पीकर हैं उन्होंने जिस तरीके से जो opposition parties no confidence motion को पास करवाने की पार्लियामेंट में कोशिश कर रहे थे और उन्होंने इसको सस्पेंड किया। उन्होंने ये बोला, प्रेसिडेंट ने ये बोला कि पार्लियामेंट को सस्पेंड किया जाता है और जल्दी नए इलेक्शन वहाँ के लिए होंगे। तो अपोजिशन पार्टी चली गई सुप्रीम कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में वहाँ पर डिस्कशन हुआ। अब सुप्रीम कोर्ट ने पार्लियामेंट को भी रिस्टोर किया है और नो ट्रस्ट वोट जो है वो कल होगा, मतलब नाइन्थ अप्रैल को वहां पर होगा। इसके तरीके से यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने एक बात बोला है कि डेप्यूटी स्पीकर का जो स्टैंड रहा यहाँ पर, यहाँ की पार्लियामेंट में, वो सही नहीं था। उन, उन्होंने कुछ अनकॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से अपना जो स्टेटमेंट ये दिया, इस तरीके से नहीं होना चाहिए था। जो अपोजिशन पार्टीज के कुछ रूल्स हैं, यहाँ पर कुछ उनके कुछ बेसिक फैक्ट्स की बात की है। ओके, कि आर्टिकल 95 जो है उसको वायलेट करने वाले स्टैंड जो है वो डेप्यूटी स्पीकर ने यहाँ पर अपना रूल दिए थे। ओके, तो देखो हमारे जो जीएस पेपर टू होता है यूपीएससी में, उसमें कंपैरिजन कर लिया जाता है इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन का और अदर कंट्रीज़ के, स्पेसिफिक हमारे आसपास वाले रीजन में हमारे नेबर कंट्रीज़ जो हैं उनके साथ में डिस्कशन किया जाता है, उनके साथ में कंपेरिजन किया जाता है। तो इंडिया में क्या स्टैंड रहता है और पाकिस्तान में क्या स्टैंड है, उनके बीच में आपको पता होना चाहिए कि इस तरीके की जब अगर कंडीशन बनती है तो इंडिया में उसको लेकर के क्या स्टैंड रहता है। ओके, तो कंपैरिजन कॉन्स्टिट्यूशन जो है उस टॉपिक को हम इस तरीके से कवर कर सकते हैं कि किसी भी कंट्री में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो हम देख सकते हैं कि उस टाइम हमारे इंडिया में इस तरीके की अगर प्रॉब्लम होती तो किस तरीके से उसको सॉल्व करने की कोशिश की जाती।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पेज नंबर फाइव पर। आंध्र प्रदेश स्टेट जो है, जिसको लेकर के कल भी हमने न्यूज़ डिस्कस की थी कि वहाँ पर नए जो डिस्ट्रिक्ट है उनको बनाया जा रहा है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो पॉपुलेशन के डोर स्टेप तक पहुँच सके। पहले जिस पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए, जिस पॉपुलेशन को रेगुलेट करने के लिए एक डिस्ट्रिक्ट था, अब उसको बाइफर्केट करके टू डिस्ट्रिक्ट में चेंज किया जा रहा है। कोशिश की जा रही है कि कम पॉपुलेशन हो और उनको ज़्यादा से ज़्यादा उनसे रिलेटेड जो लॉज है, उनसे रिलेटेड जो पॉलिसीज़ है वो उन तक इम्प्लीमेंट हो सके। अब यहाँ पर जो आंध्र प्रदेश कैबिनेट में 24 जो मिनिस्टर्स थे उन्होंने अपना रेजिग्नेशन वहाँ के चीफ मिनिस्टर को दे दिया है और सभी ने खुशी से वॉलंटरली तरीके से अपना जो रेजिग्नेशन है वो दिया है। देखो, ये पॉलिटिकल मूवमेंट होते हैं जिसमें क्या होता है कि अपने जो भी फेवरेट लोग हैं उनको मिनिस्टर्स बनाया जाता है। कुछ टाइम के बाद में वहाँ पर रीसफल किया जाता है मिनिस्ट्रीज़ को, ताकि जो अदर मेंबर्स है जिनकी एक तरीके से ज़रूरत है दोबारा इलेक्शन जीतने के लिए, तो ये पॉलिटिकल मोटिव्स होते हैं जिनके बेसिस पर अब वहाँ पर आंध्र प्रदेश में जो अदर मेंबर्स हैं उनको नेक्स्ट टाइम के लिए, मतलब बचा हुआ जो टाइम है वहाँ की गवर्नमेंट का, उन टाइम के लिए उनको मिनिस्टर्स बनाया जाएगा ताकि सभी की जो एस्पायरेशंस है, होप्स हैं, उनको भी कंप्लीट किया जा सके और नेक्स्ट टाइम में इलेक्शन जो है उसको भी अपने साथ में रखा जा सके। अब यहाँ पर जो चीफ मिनिस्टर जो हैं उनकी क्या पावर है, इनसे रिलेटेड हम कुछ बेसिक फैक्ट्स देख लेते हैं। आप सभी को पता है, ये तो बेसिक प्रोविजन आपको पता ही होगा कि पहले तो क्या होता था, अर्लियर टाइम में ये होता था कि जितना आप चाहें उतने मिनिस्टर्स बना सकते हो, लेकिन इससे क्या हुआ कि जब आप मिनिस्टर्स बनाते हो तो उनको कुछ एक्स्ट्रा प्रिविलेज दिए जाते हैं, उनको कुछ एक्स्ट्रा सिक्योरिटी तरीके से या फिर उनके ऊपर एक्स्ट्रा खर्चा होता है जब मिनिस्टर्स की पोस्ट आप किसी को देते हो। तो इसकी वजह से ये लगा कि जो एक्सपेंडिचर है वो ज़्यादा इंक्रीज हो रहा था। इसके बाद में एक रेगुलेशन रखा गया कि जितनी भी आपकी स्ट्रेंथ है लेजिस्लेटिव असेंबली की या फिर पार्लियामेंट की, उस स्ट्रेंथ का मोर देन फिफ्टीन परसेंट आप मिनिस्टर्स नहीं बना सकते हो, मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के ऊपर फिफ्टीन परसेंट की कैप रख दी गई। ओके, तो आपकी स्ट्रेंथ का फिफ्टीन परसेंट, मान लो आपके हंड्रेड यहाँ पर सीट है लेजिस्लेटिव असेंबली में, तो उसका फिफ्टीन परसेंट आप काउंट कर लो, इतने आपके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हो सकते हैं इंक्लूडिंग चीफ मिनिस्टर। ओके, तो आपको बताना है कि कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू ये जो फिफ्टीन परसेंट की जो कैप है वो डिसाइड की गई थी। अब हम बात कर लेते हैं कि चीफ मिनिस्टर ने किस तरीके से यहाँ पर जो भी मिनिस्टर्स हैं उन्होंने किस तरीके से अपना रेजिग्नेशन दिया और इसको लेकर के चीफ मिनिस्टर के पास में क्या पावर होती है। देखो, चीफ मिनिस्टर जो है जिन भी पर्सन को लेकर के एक तरीके से जो गवर्नर होता है उस स्टेट का या फिर जो भी हमारी जो बॉडीज़ है वहाँ पर जो जिनको एक तरह जैसे यू जो गवर्नर है उनके पास में पावर है कि हमारे जो मिनिस्टर्स हैं उनको वो ओथ दिलवाते हैं। ओके।
तो यहाँ पर जो मिनिस्टर्स हैं उनको लेकर के गवर्नर उनको अपॉइंट करता है सिर्फ उन पर्सन्स को जिसको लेकर के मिनिस्टर को मिन, जिन मिनिस्टर की रिकमेंडेशन दी है चीफ मिनिस्टर ने। इसके अलावा अगर उनका टाइम टू टाइम उनकी मिनिस्ट्री चेंज होती रहती है तो उन मिनिस्टर्स को लेकर के जो भी पावर है वो चीफ मिनिस्टर के पास में है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो चीफ मिनिस्टर कभी भी किसी मिनिस्टर को रिजाइन करने के लिए बोल सकता है और अगर वो रिजाइन नहीं करता है तो वहाँ पर डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन के बेसिस पर वो गवर्नर को उनको डिसमिस करने के लिए बोल सकता है। इसके अलावा जो चीफ मिनिस्टर होता है वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की जो भी मीटिंग्स होती हैं उनको प्रिजाइड करता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो सभी मिनिस्टर की जो एक्टिविटीज़ होती हैं उनके बीच में कंट्रोल, डायरेक्ट, गाइड्स, कोऑर्डिनेट, इन सभी का रोल भी प्ले करता है चीफ मिनिस्टर के द्वारा। देखो, जब चीफ मिनिस्टर जो है अगर वो अपनी सीट को वैकेंट कर दे, मतलब चीफ मिनिस्टर जो है वो अपना रेजिग्नेशन दे दे या फिर उसकी डेथ हो जाए, तो इसकी वजह से जो ऑफिस जो है वो खाली हो जाती है, मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है वो इनडायरेक्टली क्या हो जाएगी, एक तरीके से कोलैप्स हो जाएगी। लेकिन अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में एक मिनिस्टर या तो वो अपना रेजिग्नेशन दे दे या फिर उसकी डेथ हो जाए तो वैकेंसी क्रिएट होती है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है वो एक तरीके से कोलैप्स नहीं होती है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये आपको ध्यान में रखना है। ओके, तो चीफ मिनिस्टर से रिलेटेड कुछ बेसिक फैक्ट्स हमने देखे हैं जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आर्टिकल जो है फर्स्ट हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, इंडिया ऑस्ट्रेलिया इकोनॉमिक कॉर्पोरेशन, अभी हमने देखा, एंड ट्रेड एग्रीमेंट ECTA, अभी लास्ट वीक जो है इस पे साइन हुए। Bilateral economic ties India Indian Ocean के लिटरल जो स्टेट्स हैं उनमें से टू मेजर हैं इंडिया और ऑस्ट्रेलिया, उन दोनों के बीच में जो ये साइन हुए हैं, जो ये एग्रीमेंट हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर ये बताया गया है कि देखो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर टाइज रहे हुए हैं। अगर हम क्रिकेट के बेसिस पर देखें तो क्रिकेट के बेसिस पर बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी जो है एक more contemporary shared vision has emerged around the mutual need to strengthen their strategic and trade engagement. मतलब दोनों के अगर हम स्पोर्ट्स के बेसिस पर देखें तो काफ़ी अच्छे रिलेशन थे और उनको ट्रेड के बेसिस पर जो लाने की कोशिश की गई है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। और यहाँ पर वही बात की गई है कि आने वाले फाइव ईयर्स में हमारा जो टारगेट है वो फिफ्टी बिलियन डॉलर तक अपने ट्रेड को पहुँचाना है। अभी twenty four, twenty seven point five, twenty seven point five billion dollar तक हमारा ट्रेड है, इसको और ज़्यादा इंक्रीज़ करना है। बहुत सारे टैरिफ में, बहुत सारे टैक्सेज में दोनों कंट्रीज़ एक दूसरे को छूट देंगी, ज़्यादा से ज़्यादा एरियाज़ में और ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होंगी। इसके अलावा और भी बेसिक फंडाज जो हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा। यहाँ पर वो आर्टिकल यूक्रेन और यूक्रेन के इशू को लेकर के इंडिया की न्यूट्रलिटी, इसको लेकर के क्या एनाटॉमी है उसको हम डिस्कस करेंगे। 1957 में जब नाइन, 1957 जब एक साल हो गया था जब सोवियत ने, मतलब उस टाइम यूएसएसआर था, उन्होंने हंगरी में इंटरवेंशन किया था, तब प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू ने पार्लियामेंट में एक्सप्लेन किया था कि क्यों इंडिया ने एक नॉन कंडेमेंट्री अप्रोच यहाँ पर अपनाई है। मतलब किसी की निंदा नहीं की इंडिया ने, ना सिर्फ उस टाइम यूएसएसआर की की, ना वहाँ पर हंगरी में जो इशू हुआ उसको लेकर के इंडिया ने कोई अपनी स्टेटमेंट रखी। तब हमारे प्राइम मिनिस्टर ने एक इम्पोर्टेंट बात रखी थी कि इस दुनिया में, इस वर्ल्ड में हर साल दर साल या फिर दिन पर दिन अगर हम देखें तो सब कुछ चेंज हो रहा है। हम ऐसा नहीं है कि हर जो, जो भी चीज़ें बदल रही हैं उसको लेकर के हम स्टैंड रखें। हालांकि हमें प्रॉब्लम होती है, जो भी प्रॉब्लम चल रही है उसका सॉल्यूशन होना चाहिए। इंडिया ने बिना किसी का नाम लिए, बिना किसी को ऐसे नाम लेकर के कंडेम किया, लेकिन जो सिचुएशन थी उसको इंडिया ने कंडेम किया था। इंडिया ने हमेशा जो ह्यूमनिस्टिक जो नेचर होता है उसको फॉलो करने की कोशिश की। इंडिया ने हमेशा उन प्रॉब्लम्स को एक तरीके से, एक तरीके से उसको कोशिश भी की कि उनको वो एड्रेस कर सकें कि जो भी प्रॉब्लम चल रही है, जो भी कन्फ्लिक्ट चल रही है, लेकिन उसमें जो भी पार्टनर्स हैं उनका स्पेसिफिक उनका नाम लेकर के इंडिया ने कभी भी रिप्रेजेंट नहीं किया। 1956 में हंगरी में इंटरवेंशन हुआ, 1968 में चेकोस्ला-, चेकोस्लोवाकिया में इंटरवेंशन हुआ, फिर 1979 में अफगानिस्तान में इसी तरीके का इंटरवेंशन होता है, फिर 2003 में इराक में अमेरिका इन्वेजन करता है। India has more and less followed this line. India ने कभी ज़्यादा कभी कम सेम इसी लाइन को फॉलो किया कि ना तो बुराई की, ना तो उनकी एक तरीके से निंदा की, कंडेम किया उनको, और जो इश्यू चल रहा है, बेसिक जो रीजन है उसके ऊपर इंडिया ने हमेशा फोकस करने की बात की। अभी हमने 2-3 डेज पहले अर्लियर भी आर्टिकल आया था, तब भी हमने डिस्कस किया था कि ये जो यूक्रेन और रशिया का जो इशू है इसमें किस कंट्री का क्या इंटरेस्ट है उसके ऊपर फोकस ना करके अगर हम बेसिक रीजन के ऊपर फोकस करें और उसको लेकर के अगर जो मीडिएशन पार्टीज जो भी रोल प्ले कर रही हैं अदर अदर कंट्रीज, अगर उसके ऊपर फोकस करें तो ये जो इशू है इसको परमानेंटली सोल्व किया जा सकता है। अभी प्रेजेंट टाइम में भी रशिया ने जो यूक्रेन के ऊपर इन्वेजन किया है उसको लेकर के भी, हालांकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सिविलियन किलिंग्स देखने को मिल रही है, इंडिया ने इस बात को रखा भी है, जैसे कि बूचा जो एरिया है वहाँ पर जो इशू देखने को मिला, इंडिया ने बोला कि इंडिपेंडेंट इसकी इंस्पेक्शन होनी चाहिए, जांच होनी चाहिए, लेकिन इंडिया ने स्पेसिफिक ना रशिया के खिलाफ में ना यूक्रेन के खिलाफ में कोई भी अपना स्टैंड नहीं रखा है। इंडिया ने रखा है कि हम मीडिएशन का रोल भी प्ले कर सकते हैं, हम चाहते हैं कि इसी तरीके का जो इशू है वो दोबारा ना हो, इसका परमानेंट सॉल्यूशन होना चाहिए। लेकिन इंडिया ने जब बात आती है कोई भी, जैसे कि अभी हमने देखा स्टार्टिंग पेज पे कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में रेजोल्यूशन पास हुआ कि ह्यूमन राइट्स काउंसिल से उसको सस्पेंड किया जाए, तो इंडिया ने फिर एब्सटेन पॉलिसी को अपनाया कि भाई हम तो किसी के साथ नहीं है, लेकिन हाँ हम चाहते हैं कि ये जो इशू है वो सोल्व होना चाहिए।
अब इसमें सिर्फ इंडिया जो है वो सेम इसी तरीके की पोजीशन, ऐसा नहीं है कि इंडिया ही फॉलो कर रहा है। साउथ अफ्रीका जो एक मेजर डेमोक्रेसी है, जो यूनाइटेड नेशन वोट्स में जब भी वोट की बात आती है तो एब्सटेन पॉलिसी को फॉलो कर रहा है। वो जो है हालांकि रशिया को इस चीज़ के लिए कंडेम कर रहा है, लेकिन एब्सटेन पॉलिसी को फॉलो कर रहा है। यूएई जो अमेरिका का क्लोज एलाई है, ठीक है, गल्फ वाले एरिया में, वो भी जो थाउजेंड्स ऑफ यूएस ट्रूप्स जो है जिनको होस्ट कर रहा है, लेकिन एब्सटेन पॉलिसी को फॉलो कर रहा है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में। इसराइल जो यूएस का क्लोजेस्ट अलाई है वेस्ट एशिया में, उन्होंने रशिया ने जो अटैक किया उसका कंडेम किया, लेकिन मना कर दिया, जब सैंक्शंस की बात हुई तो मना कर दिया कि यूक्रेन में आप अपने डिफेंस सिस्टम भेजो, तो इसराइल ने मना कर दिया कि नहीं हम नहीं भेजेंगे। फिर बात आती है टर्की की, जो नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन का अलाई है, वो भी सेम काम कर रहा है, यूक्रेन और रशिया के बीच में मीडिएशन का रोल प्ले कर रहा है वो कंट्री। ओके, तो यहाँ पर but none of these countries had come under the kind of pressure and public criticism from the West that India has. Okay, किसी भी तरीके के प्रेशर में आकर के, यूएस के अंडर आकर के, मतलब जैसे इंडिया का जो पोजीशन है उसको लेकर के अभी आप देख रहे होगे कि इंपॉर्टेंट डिग्नेटरीज हमारे इंडिया के विजिट पर हैं, उसका मेन रीज़न यही है कि इंडिया का स्टैंड जो है वो वेस्टर्न कंट्रीज के साथ में हो। हालांकि रशिया के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो भी हमारे इंडिया के विजिट पर आए, तो इस इशू को लेकर के ही यहाँ पर डिस्कशन हुआ था। ओके, अभी national security adviser, deputy national security adviser for international economics Dilip Singh, USA के जो डेप्यूटी एनएसए जो हैं वो इंडिया की विजिट पर थे, और उन्होंने ये बात बोली थी कि अगर रशिया के साथ में इंडिया जो है वो अपने ट्रेड रिलेशंस को लेकर के रेगुलर रहता है तो उनको कुछ यहाँ पर कंसिक्वेंसेस देखने को मिल सकते हैं। अब यहाँ पर ये रीजन्स की हम बात कर लेते हैं कि क्या रीजन है जिसके बेसिस पर इस तरीके का जो इशू है वो देखने को मिल रहा है। पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और स्ट्रेटजिक, तीन बॉर्डर ब्रॉड रीजन की हम यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो देखो, रशिया के जो प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन ने जो अटैक किया यूक्रेन के ऊपर, तो यूएस के प्रेसिडेंट ये चाहते हैं कि सभी कंट्रीज एक साथ आएं और उनको अकेला कर दें, उनको बिल्कुल अलोन करें और उनके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाएं ताकि वो जो है, मतलब एक तरीके से यूएसएसआर का जो एक मेजर पार्ट है प्रेजेंट टाइम में, 1991 में जब उसका डिसइंटीग्रेशन हुआ तो सबसे मेजर पार्ट के रूप में रशिया एग्जिस्ट करता था, तो रशिया की जो भी पावर है उसको सस्पेंड करने के लिए यहाँ पर कोशिश की जा रही है यूएसए के द्वारा। हालांकि ऐसा नहीं है कि यूक्रेन के साथ में इशू नहीं है, इशू है, लेकिन मेजर प्रॉब्लम की अगर हम बात करें तो नाटो ऑर्गेनाइजेशन का एक्सपेंशन है, नाटो ऑर्गेनाइजेशन का एक्सपेंशन है, और उसी की वजह से 2008 में यूक्रेन ने जब अपनी एक तरीके से विलिंग रखी कि हमें नाटो ऑर्गेनाइजेशन को जोड़ना है, जुड़ना है, तब से ये इशू क्रिएट हो रहा है। ओके, इसी तरीके के इशू की अगर हम बात करें तो अफगानिस्तान में भी यूएसए जो है वो बहुत सारी कंट्रीज़ में इंटरवीन करता है, लेकिन वहाँ पर जब सपोर्ट की और असिस्टेंस की ज़रूरत होती है तो उनको वहाँ से छोड़ करके वापस अपने आप को पुश बैक कर लेता है। जैसे कि प्रेजेंट टाइम में अफगानिस्तान को तालिबान के भरोसे छोड़ करके जो कंट्रीज़ हैं वो सभी अपने अपने रास्ते हो लिए। तो इसी तरीके का इशू जो है वो अदर एरियाज़ में भी देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर दोनों के दोनों जो कंट्रीज़ हैं उनको जो प्रॉब्लम्स हैं उनको सोल्व करने की कोशिश करनी चाहिए। और इंडिया का न्यूट्रलिटी का जो स्टैंड है वो तो हमने स्टार्टिंग में ही देख लिया। इंडिया जो है वो किसी भी कंट्री के ऊपर, किसी भी कंट्री को लेकर के अपना जो स्टैंड है वो नहीं रखना चाहता है, क्योंकि इंडिया का ये मानना है कि किसी भी कंट्री का जो इशू है उसको अपने पर्सनल लेवल पर सोल्व करने की ज़रूरत है। अगर हम किसी अदर कंट्रीज़ के ऊपर डिपेंडेंस होकर के अपने इशू को सोल्व करने की यहाँ पर कोशिश करते हैं, ओके, तो इसकी वजह से जो प्रॉब्लम है वो ना सिर्फ इंक्रीज होती है बल्कि उनका जो परमानेंट सॉल्यूशन है वो कभी भी सामने नहीं आ पाता है। अब यहाँ पर यूएस जो सैंक्शंस लगाने की बात कर रहा है, लेकिन इंडिया और चाइना जो है वो रेगुलर अपना जो ट्रेड रिलेशन है, अपने जो अदर रिलेशन है वो रशिया के साथ में मेंटेन करके रखी हुई है। तो यहाँ का दोनों का जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, जिसके बेसिस पर भी यूक्रेन को लेकर के जो भी या फिर रशिया को सैंक्शंस लगाने के लेकर के जो भी पॉलिसी, जो भी रेजोल्यूशन पास करवाने की कोशिश की जा रही है, उसमें यूएस का जो स्टैंड है वो काफ़ी ज़्यादा डाइल्यूट हो रहा है, जिसको लेकर के वो चाहते हैं कि इंडिया अपना यहाँ पर स्टैंड रखे। इंडिया का ये बोलना है कि हालांकि हम यूएस का सपोर्ट भी चाहते हैं, रशिया का सपोर्ट भी चाहते हैं, हालांकि रशिया यूएस के साथ में हम कुछ ऑर्गेनाइजेशन मेंबर भी हैं जैसे कि क्वाड ग्रुप की, तो क्वाड ग्रुप एक फॉर्मल अलायंस नहीं है, वो एक इनफॉर्मल अलायंस है जिसमें सिर्फ इंडो पैसिफिक वाले रीजन के लिए फोकस किया जाता है। तो यहाँ पर हम किसी से बाध्य नहीं है, कंपल्सन नहीं है इंडिया के ऊपर कि इंडिया अपना क्या स्टैंड रख सकता है। लेकिन यूएस का ये मानना है कि एक डेमोक्रेटिक कंट्री को इस तरीके के स्टैंड रखना चाहिए कि जब भी किसी कंट्री में कुछ हॉस्टिलिटीज़ क्रिएट हो रही हैं तो उनको सेव किया जा सके। Next important article page number eight पर, यहाँ पर जो फर्स्ट आर्टिकल है वो देखो, एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड इनकम जो है उसको लेकर के एक न्यू टैक्स इंप्लीमेंट करने की बात की गई है कि क्या होता है कि जो आपका पीएफ होता है उसमें बहुत सारे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ जो है वो अपनी मनी का बहुत सारा पार्ट रख देते हैं जिनके ऊपर टैक्स नहीं लगता था। लेकिन गवर्नमेंट ने अब डिसाइड किया है कि जो भी पीएफ अकाउंट है उनमें अगर आप एक साल में ढाई लाख से ज़्यादा अमाउंट जो है जमा करवाते हैं तो उसके ऊपर जो टैक्स है वो इम्प्लीमेंट किया जाएगा। यहाँ पर इलोन मस्क, उन्होंने ट्विटर में अपनी जो शेयरिंग है उसको इंक्रीज़ किया है। मतलब अगर प्रेजेंट टाइम में अगर हम देखें तो इस प्लेटफॉर्म के लार्जेस्ट शेयर होल्डर के रूप में एक तरीके से अपने आप को उन्होंने बेस्ड किया है। और अब प्रेजेंट टाइम में उनकी जो भी मीटिंग्स होंगी, कंपनी के जो को फाउंडर हैं, सीईओ हैं जैक डोर्सी, उनसे भी ज़्यादा उन्होंने कंपनी में अपनी शेयर होल्डिंग को एक तरीके से मेंशन किया है। यहाँ पर जो आर्टिकल है वो मैनुअल स्कवेंजिंग को लेकर के है। सैनिटेशन वर्क में किस तरीके से जो कास्ट है वो रोल प्ले करती है। राइटर का ये बोलना है यहाँ पर कि 1990s में हमारे इंडिया में एक और एक मूवमेंट शुरू हुआ था जिसमें कोशिश की गई थी कि ड्राई लेटरिन जो है उसको अबोलिश किया जाए, कि जो मैन है उसमें इसका इंक्लूजन ना हो। 1993 में इसको लेकर के एक एक्ट बनाया गया, लेकिन इसमें कल भी हमने डिस्कस किया था, पार्लियामेंट में कुछ डाटा रखे गए जिसमें बताया गया कि अगर हम 1993 से अभी तक का कंपैरिजन करें तो बहुत सारी जो डेथ है वो अभी भी हो रही है। ओके, इसमें बताया गया है कि देखो, जैसे 1993 में हमने ये बोला था कि जो गवर्नमेंट जो, जो मतलब इस तरीके की जो जॉब है इसमें मैनुअल का हाथ नहीं होना चाहिए, मतलब मैनुअल बेसिस पर इस तरीके के वर्क नहीं होने चाहिए। लेकिन अभी भी जो हमारे इस तरीके के सैनिटेशन वर्क है उसमें अभी भी जो मैन है उनका इंक्लूजन है, पॉपुलेशन का इंक्लूजन है, उनको मशीनी बेस पर या फिर मैकेनाइज्ड तरीके से ये सारा प्रोसीजर कंप्लीट होना चाहिए, क्योंकि इसमें बहुत सारे जो इश्यूज हैं वो अभी भी बने हुए हैं जिसकी वजह से जो प्रॉब्लम है वो रेगुलर बनी हुई है। तो आपने 1993 में उस लॉ को पास किया, लेकिन उस लॉ को पास करने के बाद में भी इस तरीके की एक्टिविटीज़ बनी हुई है। और social justice and empowerment ministry के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो 971 पीपल जो हैं उन्होंने 1993 से अब तक लोगों की, इतने लोगों की डेथ हो गई है। तो जो भी आपने लॉज बनाए हैं उनको बेसिक लेवल पर इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत है ताकि ये जो इशू है वो क्रिएट ना हो। Next important article page number 10 पर, यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट आर्टिकल है, एक सेकेंड, हम्म, यहाँ पर जो आर्टिकल है उसमें मुल्लापेरियार डैम को लेकर के जो सुप्रीम कोर्ट में एक बात रखी गई थी कि जो सुपरवाइजरी पैनल है उसको अभी रेगुलर एक साल तक बनाए रखा जाए, सीडब्ल्यूसी ने ये बात रखी थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने रिफ्यूज़ कर दिया है कि सुपरवाइजरी पैनल में कुछ ज़्यादा चेंजेस करने को लेकर के। केरला ने प्रपोजल रखा था कि इसमें कुछ अदर जो पर्सन है उनका इंक्लूजन हो, हालांकि यहाँ पर सेक्रेटरी लेवल पर जो लोग हैं उनका इंक्लूजन की बात की थी सुप्रीम कोर्ट ने, कुछ टेक्निकल एडवाइजरी जो लोग हैं उनका भी इंक्लूजन होना चाहिए ताकि जो इश्यूज हैं वो सोल्व हो सके जब तक जो न्यू डैम सेफ्टी एक्ट जो है वो इम्प्लीमेंट ना हो। यहाँ पर जो हमारे लॉ मिनिस्टर हैं उन्होंने बात रखी है कि क्रिमिनल लॉज को अमेंड करने का जो प्रोसीजर है वो हमने स्टार्ट कर दिया है। इसके अलावा हाई कोर्ट में जितनी भी वैकेंसीज थी उनको फिलअप करने की कोशिश की जा रही है। कुछ समय में ही कोलेजियम सिस्टम के थ्रू जो भी रिकमेंडेशन दी गई है उसके अकॉर्डिंग काम किया गया है। ये नेक्स्ट आर्टिकल है पेज नंबर 11 पर, 2+2 मीटिंग के लिए हमारे इंडिया के फॉरेन, फॉरेन मिनिस्टर जो है और इसके अलावा जो डिफेंस मिनिस्टर जो है वो यूएस की विजिट पर जाएंगे। तो यहाँ पर जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री है उसके द्वारा इस, यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट आए हैं कि स्पेसिफिक जो हमारे इंडिया और यूएस के बीच में जो कुछ बेसिक प्रोविज़न है, कुछ बेसिक इश्यूज हैं, उनको लेकर के यहाँ पर डिस्कशन हो सकता है।
Next important article page number 12 पर चंडीगढ़ ने अपनी बात रखी है। उन्होंने एक रेजोल्यूशन पास करवाने की कोशिश की है कि हमें यूटी ही बने रहना है, हरियाणा और पंजाब को आप अपनी अपनी कैपिटल बनाने का आदेश दे दीजिए, हम यूटी ही बने रहना चाहते हैं। यहाँ पर अभी हमने कल भी डिस्कस किया था वात्सल्य स्कीम को लेकर के, जो पहले जो अदर स्कीम थी उसका नाम चेंज करके अब वात्सल्य स्कीम किया गया है। चाइल्ड प्रोटेक्शन जो सर्विसेज थी, प्री एग्जिस्टिंग स्कीम जिसको चाइल्ड प्रोटेक्शन सर्विसेज के नाम से जानते थे, अब उसको मिशन वात्सल्य के नाम से इसको लाया गया है। तो इसमें जो ministry of women and child development है वो चाहते हैं कि इस स्कीम में स्टेट और यूनियन टेरिटरीज में जो भी सजेशंस हैं वो इसमें इंक्लूड किए जाएं। इसके अलावा कोशिश की जाए कि जो भी इश्यूज हैं, जो भी पब्लिक पार्टिसिपेशन है, वो सब कुछ इसमें इंक्रीज़ किया जाए ताकि रिसोर्सेज जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा अवेलेबल हो, उनका ज़्यादा से ज़्यादा यूटिलाइज हो, ताकि ये जो मिशन है वो सक्सेस हो पाए। यहाँ पर डिफेंस मिनिस्ट्री ने अपनी तरफ से बात रखी है कि इंडिया जो है वो अपने आप को सेल्फ रिलायंस करने की बात कर रहा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम आइसोलेशन में वर्क करेंगे, हम अदर कंट्रीज़ के साथ में कोलेब्रेशन भी करेंगे और जो भी इश्यूज हैं उनको साथ में वर्क करके सॉल्व करके फिर हम अपने आप को इंडिपेंडेंट बनाएंगे। लेकिन दूसरे कंट्रीज़ का जो हेल्प है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यूएस का जो सुप्रीम कोर्ट है वहाँ पर फर्स्ट ब्लैक वीमेन को एज ए सुप्रीम कोर्ट जज के रूप में अपॉइंट किया गया है। मिस्टर जैक मिस जैक्सन जो है, जज केतानजी जज केतानजी ब्राउन जैक्सन जो हैं वो फर्स्ट वहाँ की ब्लैक वीमेन होंगी जो सुप्रीम कोर्ट में जज होंगी। मतलब एक तरीके से वहाँ पर जो मेजर इशू है ब्लैक एंड वाइट लेकर के, उस इशू को एक तरीके से कम करने की कोशिश की जा रही है और मेजोरिटी में इंक्लूजन किया जा रहा है वहाँ के जो भी बेसिक प्रोविज़न है, बेसिक एडमिनिस्ट्रेशन है, उन सभी जगह पर। ओके, तो ये आज का हमारा the Hindu का डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you.